हेलो बच्चों, welcome back to the new lecture. बच्चों हम लोग कर रहे थे Infinite series को और आज के इस lecture में हम डिस्कस करने वाले हैं Comparison Test और P test के बारे में। और लास्ट lecture तक मैं आपको geometric series, alternating series test या जिसको हम लेबिनेट्स टेस्ट भी कहते हैं उसको मैं आपको करवा चुका हूँ। उनसे रिलेटेड मैंने आपको क्वेश्चंस भी करवाए हुए थे, तो आप उन लेक्चर्स को भी ज़रूर वॉच कर लेना। तो आज के इस lecture में हम लोग करने वाले हैं Comparison Test and P test को। तो Comparison Test और P test ये बहुत ही ईजी सा है और इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए जल्दी से हम देखते हैं कि Comparison Test है क्या। मैं इनकी डेफिनेशन और इनके मतलब को पहले आपको बताऊंगा, फिर इनको कैसे आपने अप्लाई करना है फिर मैं आपको वो भी बताऊंगा और साथ में इनसे रिलेटेड अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले जो Comparison Test है, suppose summation A N and B N are positive term series. यहाँ पर ए एन और जो बी एन है ये पॉजिटिव टर्म्स की सीरीज़ है। Then limit n tend to infinity A N upon B N is equal to L, मतलब यहाँ पर ये यूनिक एंड फाइनाइट आ रही है और ये नॉन जीरो है, ठीक है, ये जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। Then both series converge और डाइवर्ज टुगेदर, ठीक है, तो दोनों सीरीज जो है वो कन्वर्ज और डाइवर्ज करेंगी टुगेदर। अब यहाँ पर इसके मतलब को पहले मैं आपको समझाता हूँ। तो एक्चुअल में जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आपके पास क्या दिया होगा कि आपके पास एक सीरीज समीशन ए एन तो दी हुई होगी, आपने क्या करना है वहाँ पे कि आपने अपनी मर्जी से बी एन को चूज़ करना है, आपने समीशन बी एन को चूज़ करना है और ये कैसे चूज़ करनी है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो आपने ए एन जो है आपके पास क्वेश्चन में दी होगी, आपने बी एन खुद चूज़ करनी है, फिर आपने A N upon B N निकालना है, A N upon B N करना है, फिर आपने limit n tend to infinity A N upon B N करना है, फिर आपने देखना है कि वो फाइनाइट एंड यूनिक आ रही है या नहीं आ रही है, और वो नॉन जीरो होनी चाहिए। अगर वो नॉन जीरो हो जाएगी तो अगर बी एन कन्वर्ज करेगी तो ए एन भी कन्वर्ज करेगी, अगर बी एन डाइवर्ज करेगी तो ए एन भी डाइवर्ज करेगी, ठीक है। Comparison Test का आप मतलब समझ गए। तो यहाँ पर ये फर्स्ट लाइन जो थी इसका मतलब आप समझ चुके होंगे। अब है if limit n tend to infinity A N upon B N is equal to zero, मतलब ये मैंने यहाँ पर बोला था नॉन जीरो होगा, अगर मान लो ये जीरो के इक्वल आ जाता है तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर बी एन कन्वर्ज करेगा तभी ए एन कन्वर्ज करेगा, मतलब बी एन अगर कन्वर्ज कर रहा है तो ए एन भी कन्वर्ज करेगा, ठीक है। Summation B N converges then summation A N also converges. अब थर्ड है कि अगर A N upon B N जब आप limit n tend to infinity करते हो तो अगर वो इन्फिनिटी के इक्वल आ जाता है, ठीक है, मतलब वो इन्फानाइट हो जाता है, तो जो समीशन बी एन है वो डाइवर्ज कर रहा होगा तो समीशन ए एन भी डाइवर्ज करेगा, ठीक है। बट यहाँ पर आपने ये जो फर्स्ट केस है आपने इसका ध्यान रखना है कि A N upon B N अगर वो एल के इक्वल आ रहा है, एल मतलब नॉन जीरो है और वो फाइनाइट है, तो वो जो सीरीज होंगी दोनों ये कन्वर्ज और डाइवर्ज करेंगी टुगेदर। और अगर इन, इन केस अगर ये जीरो के इक्वल आ भी जाता है तो अगर बी एन कन्वर्ज कर रही होगी तभी ए एन कन्वर्ज करेगी, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा Comparison Test. इसका यहाँ पर हमने जो बी एन है ये कैसे चूज़ करना है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पर इंपॉर्टेंट यही होगा कि आप किस तरह से बी एन को चूज़ करते हो। अब नेक्स्ट है P test. ये बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही आसान सा टेस्ट है और ये बड़े बड़े क्वेश्चंस को या अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस को सोल्व करने में हेल्प करता है। तो जो P test है इसमें क्या होता है कि जो summation one upon n raise to power p है ये कन्वर्ज करता है for p is greater than one and diverge करता है for p is less than और इक्वल टू वन। इसलिए मैंने आपको लास्ट lecture में आपको करवाया था ना समीशन वन अपॉन एन, तो मैंने बोला था कि जो समीशन वन अपॉन एन है वो डाइवर्ज करता है, ठीक है। और summation one upon n square लूंगा या one summation one upon n raise power three लूंगा तो इस तरह की सीरीज जो है वो कन्वर्ज करती हैं। तो देखो मैंने वो इस P test की हेल्प से ही बोला था। अगर पी की वैल्यू यहाँ पर पी की वैल्यू अगर बड़ी है वन से, अब मान लो अगर थ्री बाई टू ही है तो भी ये कन्वर्ज करे, करेगी, ठीक है, कन्वर्ज करेगी p is greater than one, ठीक है। अगर p की वैल्यू वन से बड़ी है तो ये कन्वर्ज करेगी। और अगर इन केस मैंने आपको बताया था ना कि समीशन वन अपॉन एन जो है वो डाइवर्ज कर रही है, तो वहाँ पर वन अपॉन एन यानी कि p की वैल्यू वहाँ पे वन थी और वन के केस में ये डाइवर्ज करती है, और अगर वन से छोटा भी होगा तो भी ये डाइवर्ज करेगी, ठीक है। जैसे अगर one upon n raise power two by three आ जाता है तो वो वन से छोटी आ रही है पावर, तो इसका मतलब वो डाइवर्ज करेगी, ठीक है। तो ये सिंपल सा P test था और इसी का ही हम यूज़ करेंगे। हम Comparison Test और P test दोनों का साथ में ही यूज़ करेंगे क्वेश्चंस को सोल्व करते टाइम, ठीक है। तो ये दोनों टेस्ट आपको पता चल चुके होंगे। अब आता है कि हम इसको अप्लाई कैसे करेंगे, ठीक है, method to apply comparison test. तो यहाँ पर अभी हमने बी एन कैसे चूज़ करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, to evaluate limit n tending to infinity a n upon b n, firstly choose summation b n. जैसा कि मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आपको समीशन बी एन आपको चूज करनी पड़ेगी, और समीशन बी एन आपने कैसे चूज करनी है, one upon n raised power p, one upon n raised power p आपने इस तरह से चूज करना है, where p is degree of denominator of a n minus degree of numerator of a n, ठीक है। तो यहाँ पर आपने पी को किस तरह से चूज करना है, ये यहाँ पर आपने इस तरह से चूज करना है। तो बी एन आपने one upon n raise power p इस तरह से चूज करना है और पी की वैल्यू आपने चूज करनी है। ये मैं आपको क्वेश्चन में समझाऊंगा अच्छी तरह से। जो ए एन होगा उसमें जो डिनोमिनेटर होगा, ठीक है, डिनोमिनेटर में जो एन की पावर होगी उसमें आपने माइनस करना है जो न्यूमिनेटर में जो एन की पावर होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन में मैं आपको अच्छी तरह से समझाऊंगा कि आपने पी किस तरह से चूज करना है। बस ये मेथड है, आपने बी एन को किस तरह से चूज करना है, ये इस तरह से होता है। तो अभी सेकंड भी है यहाँ पे, अगर ए एन जो है अगर वो साइन वन अपॉन एन है, sine inverse one upon n है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेन वन अपॉन एन है या कुछ भी है यहाँ पे tan inverse one upon n cos one upon n है, इस तरह से अगर कोई फंक्शन हमारे पास दिया हुआ है देन हमने बी एन को चूज़ करना है वन अपॉन एन, ठीक है। मतलब हमने ए एन के केस में मैंने आपको बता दिया कि अगर कुछ और होगा तो आपने बी एन को किस तरह से चूज़ करना है। यहाँ पर ये पी की वैल्यू आपने इस तरह से डिटरमाइन करनी है। और अगर साइन वन अपॉन एन या इस तरह से कोई मेरे पास फंक्शंस दिए हुए हैं और वहाँ पर अगर आपने बी एन को चूज़ करना है तो आप direct one upon n choose करोगे, ठीक है। इन केसेस में आप direct one upon n choose करोगे। इनसे रिलेटेड भी मैं आपको क्वेश्चन बताने वाला हूँ आगे। तो अब हम क्वेश्चंस को करते हैं और आपको बताते हैं कि हमने किस तरह से Comparison Test को अप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले क्वेश्चन लिखा हुआ है। तो यहाँ पर मेरे पास ये क्वेश्चन दिया हुआ है। तो सबसे पहले इसको मैं समीशन ए एन मान लेता हूँ, ठीक है। इसको मैंने समीशन ए एन मान लिया और अगर मैं इसको सिंपलीफाई करके लिखना चाहूँ, मतलब इसको मैं अगर सिंपल फॉर्म में लिखना चाहूँ तो किस तरह से लिख सकता हूँ मैं इसको। तो देखो इसको मैं लिख सकता हूँ summation ये क्या है ऊपर देखो वन थ्री फाइव, मतलब यहाँ पर ओड नंबर्स आ रहे हैं ना ऊपर, तो ओड नंबर्स को मैं लिख सकता हूँ टू एन माइनस वन से, और अपॉन में आ जाएगा यहाँ पर है वन टू थ्री, यानी कि एन की वैल्यू अगर मैं वन चूज करता हूँ, नेक्स्ट है एन प्लस वन और नेक्स्ट है एन प्लस टू, तो यहाँ पर आ जाएगा n into n plus one into n plus two, ठीक है। तो देखो यहाँ पर तो ये जो मैंने अभी बनाया ना ए एन को, यहाँ पर ये बनाना ईजी था इसलिए मैंने इसको सिंपली बना दिया, लेकिन हो सकता है कि किसी क्वेश्चन में आपको यहाँ पे समझ में ना आए कि यहाँ पर आपने किस तरह से इसको चूज करना है। तो यहाँ पर भी इसकी एक ट्रिक होती है, तो मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ। आपने ए पी में पढ़ा होगा कि a plus n minus one d, ठीक है, आपने पढ़ा होगा a plus n minus one d, तो हम वही यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। आपने फर्स्ट टू टर्म्स को देखना है और वन के करस्पॉन्डिंग यहाँ पर थ्री है और इस वन के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे टू है। आपने इसके करस्पॉन्डिंग आपने यहाँ पर इन टर्म्स को देखना है, वन के करस्पॉन्डिंग टू है, टू के करस्पॉन्डिंग थ्री है और थ्री के करस्पॉन्डिंग फोर है। अब मैं बता रहा हूँ आपको कि आपने किस तरह से चूज करना है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले ऊपर तो आपको मिल गया ना कि वन और थ्री है, तो आपने फॉर्मूला लगाना है a plus n minus one d, और ए क्या होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म यहाँ पे वन है तो यहाँ पर आ जाएगा one plus n minus one d. D क्या है इन दोनों में डिफरेंस, दोनों में डिफरेंस कितना है टू का, तो यहाँ पर आ जाएगा टू, ठीक है। ये मैं आपको चूज, मतलब ये जो मैंने अभी किया ना ये कैसे आ रहा है मैं आपको वो बता रहा हूँ। यहाँ पे अपॉन में आ जाएगा, क्योंकि आपको किसी क्वेश्चन में ऐसा हो सकता है कि आपको यहाँ पर ये निकालना ना आए, ठीक है, मतलब आपको ये समझ में ना आए कि यहाँ पर आएगा क्या, तो आपने इसी तरह उस वहाँ पर इस क्वेश्चन को सोल्व करना है। तो यहाँ पर आ जाएगा one plus n minus one into two आ जाएगा, और नीचे वन के करस्पॉन्डिंग टू को देखना है आपने, टू के करस्पॉन्डिंग थ्री को देखना है और थ्री के करस्पॉन्डिंग फोर को देखना है। हो सकता है कि यहाँ पर टू थ्री फोर की जगह अगर फाइव सिक्स सेवन कुछ इस तरह से दिया होता तो आपने वन के करस्पॉन्डिंग फाइव को देखना था, टू के करस्पॉन्डिंग सिक्स को देखना था, इस तरह से आपने इसको देखना था। अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर तो डिफरेंस वन वन का है, हो सकता है कि किसी क्वेश्चन में यहाँ पर डिफरेंस ज़्यादा ज़्यादा का दिया हो तो आप वहाँ पर कंफ्यूज ना हो जाओ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब हम यहाँ पर फिर से फॉर्मूला लगाएंगे a plus n minus one d वाला, ठीक है। तो ए है इस वक्त one, one plus n minus one, तो एन माइनस वन और डी की वैल्यू है मेरे पास टू माइनस वन, वन आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा n minus one into one. अब इंटू में है, अब टू के करस्पॉन्डिंग हमने थ्री को देखना है, तो यहाँ पर आ जाएगा two, a plus n minus one d है तो टू प्लस एन माइनस वन और डी की वैल्यू फिर से वन है, ठीक है, इंटू अब ए की वैल्यू थ्री होगी, three plus n minus one and d की वैल्यू फिर से वन है, ठीक है। तो ये आ जाएगा मेरे पास। अ, अब इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करके लिखूँ तो ये आ जाएगा one plus two n minus two upon नीचे आ जाएगा मेरे पास one plus n minus one into two plus n minus one, वही आ जाएगा same three plus n minus one, ठीक है, विच इज़ इक्वल टू, तो यहाँ पर देखो अभी टू एन माइनस वन बन जाएगा, टू एन माइनस वन बन जाएगा और नीचे का आ जाएगा ये वन और ये वन कट हो जाएगा, एन इंटू यहाँ पर एन टू माइनस वन है तो यहाँ पर वन बचेगा, तो यानी कि एन प्लस वन बचेगा, एन प्लस वन इंटू यहाँ पर थ्री माइनस वन टू बचेगा, यानी कि एन प्लस टू बचेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा एन प्लस टू। तो देखो ये और ये सेम ही आ गया ना, two n minus one upon n into n plus one into n plus two, ठीक है। तो यहाँ पे तो ईजी था तो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया था। अगर किसी क्वेश्चन में यहाँ पर ईजी नहीं होता तो आपने इस तरह से इसको फॉलो करके आपने इसका आंसर निकालना है, ठीक है। तो अब ये मेरे पास जो ए एन की वैल्यू थी वो मेरे पास यहाँ पे आ गई है। अब मैंने बी एन को चूज़ करना है, क्योंकि मैंने अभी आपको बोला था ना आपने बी एन को किस तरह से चूज़ करना है। तो बी एन को आपने चूज़ करना है degree of denominator minus degree of numerator. तो न्यूमरेटर की जो डिग्री है यहाँ पे एन की पावर मतलब वन है ना यहाँ पे, और नीचे कितने एन है वन टू थ्री। और यहाँ पे ध्यान रखना कि ये मल्टीप्लाई में हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पर एन की पावर क्यूब बन रही है। अगर आपके पास अगर n square plus n square दिया हुआ है तो वहाँ पर एन की पावर टू ही रहेगी, वहाँ पर आपने एन रेस पावर फोर नहीं लिखना है। यहाँ पर ये मल्टीप्लाई में थे तो n into n into n बनेगा, तो ये एन क्यूब बनेगा, तो एन क्यूब और ऊपर है पावर इसकी वन। तो यानी कि आपने चूज कैसे करना है इसको, थ्री माइनस वन, क्योंकि नीचे थ्री है ऊपर वन है, degree of denominator minus degree of numerator, तो थ्री माइनस वन किया तो ये टू आ जाएगा, यानी कि one upon n raise power p था, वहाँ पर आपने पी की वैल्यू को टू चूज करना है, तो यहाँ पर आ जाएगा one upon n raised power two बन जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने बी एन को चूज कर लिया। अब मैंने a n upon b n निकालना है, तो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे करता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे क्या आ जाएगा कि ए एन अपॉन जब मैं बी एन करूँगा तो इस एन के साथ एक एन कट जाएगा, तो एक एन ऊपर आ जाएगा और बाकी सारी टर्म सेम रहेंगी। तो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे करता हूँ। तो a n upon b n मेरे पास आ रहा है two n minus one upon n into n plus one n plus two. ये मेरे पास ए एन की वैल्यू थी और इंटू में बी एन जो है उल्टा हो जाएगा यहाँ पे, तो यानी कि एन स्क्वायर ऊपर आ जाएगा और वन यहाँ पर आ जाएगा, एक एन के साथ एक एन कट जाएगा, विच इज इक्वल टू, अब देखो एन यहाँ पे है और एक एन यहाँ पे आ रहा है, अब मैं एन को कॉमन ले लेता हूँ यहाँ से, तो ये बन जाएगा एन स्क्वायर, यहाँ पर बचेगा two minus one upon n, upon में आ जाएगा, यहाँ पर भी एक एन यहाँ है और एक एन यहाँ है, मतलब दो एन है और एन स्क्वायर को अगर मैं कॉमन ले रहा हूँ which is equal to one plus one upon n, and यहाँ पर आ जाएगा one plus two upon n, ठीक है। अब एन स्क्वायर के साथ एन स्क्वायर कट जाएगा। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि मैंने यहाँ पर limit n tend to infinity भी तो करना था, तो यहाँ पर अभी मैं limit n tend to infinity अगर करता हूँ a n upon b n that is equal to a n upon b n ये था ना, तो यहाँ पर आ जाएगा two minus one upon n, n जब इन्फिनिटी को टेंड होगा तो ये जीरो को अप्रोच करेगा, अपॉन वन प्लस ये भी जीरो बन जाएगा into one plus zero which is equal to two upon one into one, ये वन ही बन जाएगा। तो यानी कि मेरे पास आ रहा है two upon one which is equal to two, that is not equal to zero. अब ये जो टू है ये जीरो के इक्वल नहीं है और ये फाइनाइट भी है, तो इसका मतलब क्या है कि समीशन ए एन यानी कि जो सीरीज ए एन है एंड समीशन बी एन जो सीरीज बी एन है, बोथ कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर, बोथ कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर।
together. But अब हमने देखना है कि जो बी एन है वो कन्वर्जेंट सीरीज है या डाइवर्जेंट सीरीज है। तो बी एन थी वन अपॉन एन स्क्वायर मैंने चूज की हुई, तो summation B n is equal to summation one upon n square. अब देखो यहाँ पर पी की वैल्यू यहाँ पर टू आ रही है, एन रेस पावर पी था ना, तो पी की वैल्यू यहाँ पर टू आ रही है। और मैंने आपको क्या बोला था, पी ग्रेटर देन वन के लिए ये सीरीज जो है कन्वर्जेंट होती है। तो अभी इसका मतलब क्या है, which implies summation V n converges. अब समीशन बी एन जो है ये कन्वर्ज कर रही है, तो इसका मतलब समीशन ए एन भी कन्वर्ज करेगी, which implies summation a n also converges. ठीक है, तो हमने इस तरह से एक क्वेश्चन को सॉल्व किया। अब हम कुछ इसी तरह से हम एक और एग्जांपल लेते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर मेरे पास एक और एग्जांपल दिए कुछ इसी तरह से। तो यहाँ पर अगर मैं समीशन ए एन को लिखना चाहूँ तो ये क्या बन जाएगा, which is equal to summation. अब देखो यहाँ पर फिर से ऊपर तो ऑड पावर्स आ रही है, तो यहाँ पर टू एन माइनस वन बन जाएगा एंड नीचे क्या आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो यहाँ पर वन है एंड यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फाइव आ रहा है, यहाँ पे सेवन आ रहा है। तो अब यहाँ पर हमको थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है यहाँ पर हमको चूज करना। तो हम यहाँ पर जो मैंने आपको ट्रिक बताई थी a plus n minus one d वाली, हम वहाँ पर यहाँ पर हम उसका यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर वन और फाइव को देखेंगे, थ्री और सेवन को देखेंगे, कोरस्पॉन्डिंग टर्म्स को देखेंगे हम। तो यहाँ पर a plus n minus one d हम फॉर्मूला लगाते हैं। तो ए की वैल्यू है one plus n minus one and difference कितना है वन और फाइव के बीच में फोर का, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर। ठीक है, इंटू नेक्स्ट थ्री और सेवन को देखेंगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी three plus n minus one and d कितना है, मतलब डिफरेंस थ्री और सेवन के बीच में, तो यहाँ पर फिर से फोर का डिफरेंस है, तो यहाँ पर इंटू में फोर आ जाएगा। तो which is equal to summation अब two n minus one upon नीचे क्या आ जाएगा वन प्लस यहाँ पर फोर एन माइनस फोर बन जाएगा इंटू यहाँ पर आ जाएगा three plus four n minus four which is equal to summation two n minus one upon यहाँ पर आ जाएगा देखो four n minus four and plus one है तो यहाँ पर माइनस थ्री आ जाएगा, four n minus three into यहाँ पर आ जाएगा माइनस फोर है और यहाँ पे प्लस थ्री है, यानी कि यहाँ पर माइनस वन बचेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर एन माइनस वन। ठीक है, तो यानी कि अब मेरे पास ए एन की वैल्यू ये आ रही है। ठीक है, अब मैंने इसको इजीली सिंप्लीफाई करके यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपने इसी ट्रिक का यहाँ पर यूज़ करना है। तो अब अगर मैं ए एन को लिखना चाहूँ तो ए एन मेरे पास आ रहा है two n minus one upon four n minus three into four n minus one. ठीक है, अब मैंने बी एन को चूज़ करना है। ठीक है, बी एन किस तरह से चूज़ करनी है, degree of denominator minus degree of numerator. तो नीचे है वन एंड टू, मतलब एन का स्क्वायर बन रहा है और ऊपर एन की पावर वन है। तो यहाँ पर मैं चूज करूंगा पी को, p is equal to n square है तो टू माइनस वन करूंगा, तो two minus one which is equal to one. तो पी की वैल्यू मेरे पास वन आ रही है, तो यानी कि मैंने चूज करना है one upon n raised power p, और पी की वैल्यू वन है तो वन अपॉन एन ही बन जाएगा। तो मैंने बी एन को चूज कर लिया। अब मैंने a n upon v n निकालना है, तो a n upon b n, तो वो मेरे पास आ जाएगा two n minus one upon four n minus three Four n minus one into ये बी एन जो है वो उल्टा हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा n into one, sorry n upon one आ जाएगा। अब हम इसको सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा विच इज़ इक्वल टू, अब एन को अगर मैं कॉमन लेता हूँ यहाँ से तो ये एन स्क्वायर बन जाएगा, n into n n square बन जाएगा और two minus one upon n बन जाएगा। नीचे भी मैं एन स्क्वायर को अगर कॉमन लूँगा तो मेरे पास बच जाएगा four minus three upon n into four minus one upon n, ठीक है। एन स्क्वायर के साथ एन स्क्वायर कट हो जाएगा। अब मैं limit n tending to infinity a n upon b n करूँगा तो वो मेरे पास आ जाएगा, आ, ये जो एन है जब अगर ये इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, two minus one upon infinity वाली फॉर्म बन जाएगी, तो ये जीरो बन जाएगा अपॉन में, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर माइनस, ये भी जीरो बन जाएगा एंड यहाँ पर आ जाएगा four minus zero which is equal to two upon four into four sixteen and one upon eight ये मेरे पास आ रहा है, ठीक है। तो a n upon b n की वैल्यू मेरे पास वन अपॉन एट आ रही है which is not equal to zero and ये यूनिक एंड फाइनाइट है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि summation a n and b n converge और डाइवर्ज टुगेदर, ठीक है, कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर। यहाँ पर मैंने लिखा नहीं, अब आपको समझ में आ चुका होगा। बट समीशन बी एन जो है वो कैसी सीरीज है, b n is equal to one upon n हमने चूज किए हुए है। तो यहाँ पर पी की वैल्यू क्या है वन, और मैंने आपको क्या बोला था p is equal to one and less than one के लिए ये, ये वाली जो सीरीज होती है डाइवर्ज करती है बाय P test, ठीक है। Summation b n is summation b n diverges by P test, diverges by P test which implies summation a n also diverges, ठीक है। Comparison Test लगाया हमने, P test भी साथ में यूज किया, तो यहाँ पर ये जो समीशन ए एन थी यानी कि जो ए एन सीरीज थी हमारे पास वो डाइवर्ज कर रही है, ठीक है, ऑल्सो डाइवर्जेस। तो एक और हमने एग्जाम्पल को सॉल्व किया। अब हम कुछ और टाइप के एग्जाम्पल्स लेते हैं यहाँ पे। तो अब मैंने यहाँ पर एक और एग्जाम्पल लिया हुआ है, तो यहाँ पर मेरे पास दिया हुआ summation n is from two to infinity one upon n square log n. तो अब जल्दी से इसको सोल्व करते हैं। तो ए एन की वैल्यू मेरे पास आ रही है one upon n square log n. और देखो ये मैंने आपको लास्ट lecture में भी बताया था कि लॉग एन अगर टू से शुरू हो रहा है तो मतलब ये मोनोटोनिकली डिक्रीज ही करेगा अगर लॉग एन डिनोमिनेटर में तो, ठीक है। तो ए एन तो मेरे पास आ गया। अब मैं बी एन को चूज करूंगा, तो बी एन कैसे चूज करूंगा, इसकी पावर माइनस यहाँ जो ऊपर पावर होगी, तो यहाँ पर टू है और ऊपर एक भी नहीं है, तो यानी कि टू माइनस जीरो करूंगा which is equal to two. तो बी एन मैं कैसे चूज करूंगा, वन अपॉन एन स्क्वायर। तो बी एन को मैंने चूज कर लिया, कैसे किया, two minus one sorry two minus zero which is equal to two. तो वन अपॉन एन स्क्वायर जो वो मैंने चूज कर लिया। अब मैं a n upon b n करूंगा, a n upon b n करूंगा which is equal to one upon n square log n into n square upon one. अब एन स्क्वायर के साथ एन स्क्वायर कट हो जाएगा which is equal to one upon log n, ठीक है। मेरी राइटिंग पर मत जाना, यहाँ पर ठंड है इसलिए मेरे से लिखा नहीं जा रहा है यहाँ पे। तो वन अपॉन लॉग एन आ जाएगा यहाँ पे। अब limit n tend to infinity करूंगा, A n upon b n करूँगा which is equal to one upon log n है, और जैसे जैसे एन जो वो इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो ये वन अपॉन इन्फिनिटी जैसी फॉर्म को में बन जाएगा, और वन अपॉन इन्फिनिटी जैसी form which is equal to zero, तो यहाँ पर ये जीरो को अप्रोच कर जाएगा, ठीक है। अब ये इक्वल टू जीरो आ रहा है, और अब मैंने जीरो के केस में आपको क्या बोला था कि अगर बी एन कन्वर्जेंट होगी तभी ए एन कन्वर्जेंट होगी, और बी एन है मेरे पास वन अपॉन एन स्क्वायर, और हमको पता है कि ये ग्रेटर देन वन के लिए ये कन्वर्ज कन्वर्जिस कन्वर्जेंट होती है। तो यहाँ पर क्या है कि जो समीशन बी एन है that is convergent by P test, ठीक है, which implies summation a n also converges, ठीक है। तो Comparison Test अब आपको समझ में आ रहा होगा। तो अब मैंने यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन लिया हुआ है, ऐसे क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर भी हमने Comparison Test लगाना है, और Comparison Test में हमको बी एन चूज करने की जरूरत पड़ती है, और बी एन हम कैसे चूज करते हैं, डिनोमिनेटर की डिग्री माइनस नोमिनेटर की डिग्री, बट यहाँ पे तो डिनोमिनेटर ही नहीं है तो हम कैसे यहाँ पे चूज करेंगे। तो इसलिए इस तरह के क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अब सबसे पहले क्या करता हूँ मैं, समीशन ए एन इसको मैं मान लेता हूँ which is equal to summation under root के अंदर है n square plus one minus n, ठीक है, which implies a n is equal to a n मेरे पास ये आ जाएगा ना, अंडर रूट के अंदर आ जाएगा n square plus one minus n. अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि इसको रेशनलाइज कर रहा हूँ। रेशनलाइज में हम कैसे करते हैं इसको कि यहाँ पर जो बीच में साइन होता है हम इसे उल्टा साइन लेते हैं, जिससे जिससे कि क्या होता है कि a square minus b square जैसी फॉर्म बन जाती है। तो यहाँ पर आ जाएगा एन स्क्वायर प्लस वन, यहाँ पर आ जाएगा प्लस एन, और इसी से ही मैं इसको डिवाइड भी कर दूंगा, n square plus one plus n. अब a n is equal to, अब ऊपर क्या बन रहा है देखो, a minus b and a plus b वाली फॉर्म बन रही है, तो ये a square minus b square बन जाएगा, which implies this is equal to n square plus one whole square minus n square, और अपॉन डिनोमिनेटर सेम रहेगा, अंडर रूट में आ जाएगा n square plus one plus n, which is equal to, यहाँ पर अंडर रूट हट जाएगा तो मेरे पास आ जाएगा n square plus one minus n square, और अपॉन में आ जाएगा under root n square plus one plus n. अब ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव ये कट हो जाएगा, तो यानी कि ए एन जो है वो मेरे पास बन रहा है वन अपॉन, यहाँ पर आ जाएगा अंडर रूट में n square plus one plus n. तो देखो ए एन को मैंने यहाँ पर डिनोमिनेटर जैसे इसमें कन्वर्ट कर दिया ना, तो अब मैं यहाँ पर बी एन को चूज़ कर सकता हूँ। अब मैं बी एन को चूज़ कर रहा हूँ, तो डिनोमिनेटर में यहाँ पर एन की पावर कितनी है हाईएस्ट, तो यहाँ पर देखो यहाँ पर एन स्क्वायर है बट ये अंडर रूट के बाहर आकर ये एन ही बन जाएगा, तो यहाँ पर एन की पावर वन ही है और ऊपर है ही नहीं, तो इसका मतलब मैं पी को किस तरह से चूज़ करूँगा, p is equal to one minus zero which is equal to one. तो बी एन चूज़ करूँगा one upon n raise power one, तो ये वन अपॉन एन ही बन जाएगा। तो अब मैं a n upon b n निकालता हूँ, a n upon b n which is equal to, तो अब मैं a n upon b n करूँगा, ए एन की वैल्यू मेरे पास ये है और बी एन की वैल्यू मेरे पास ये है, तो मेरे पास आ जाएगा one upon Under root n square plus one plus n into n, ठीक है, upon one which is equal to n upon, नीचे से मैं अगर एन को कॉमन लेता हूँ, इस पूरे से मैं अगर एन को कॉमन ले रहा हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा एन एंड अंडर रूट के अंदर आ जाएगा one plus one upon n square plus one, ठीक है, ये आ जाएगा ना, क्योंकि देखो अगर एन जो अंदर मल्टीप्लाई होगा तो एन यहाँ पे जाएगा तो ये एन स्क्वायर बन जाएगा, और यहाँ पर एन स्क्वायर बन जाएगा तो एन स्क्वायर के साथ एन स्क्वायर कट होगा तो ये वन ही बन जाएगा, प्लस यहाँ पे एन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एन को कॉमन ले लिया, अब एन के साथ एन कट जाएगा तो यहाँ पर वन बचेगा, तो यानी कि ए एन अपॉन जो बी एन है that is equal to one upon under root के अंदर आ रहा है मेरे पास one plus one upon n square and plus one आ रहा है, ठीक है। अब मैं limit n tend to infinity a n upon b n करूंगा, limit n tending to infinity a n upon b n करूंगा, that is equal to one upon under root के अंदर आ जाएगा वन प्लस ये वन अपॉन एन स्क्वायर ये जीरो बन जाएगा plus one which is equal to one upon one plus one which is equal to one upon two that is not equal to zero. तो इसका मतलब ये यूनिक एंड फाइनाइट आ गया, इसका मतलब summation a n and b n converge और डाइवर्ज टुगेदर, ठीक है, which implies summation a n and b n converge और डाइवर्ज टुगेदर, ठीक है, और डाइवर्ज टुगेदर, ठीक है। अब हमने देखना है कि बी एन क्या है मेरे पास, ये वन अपॉन एन है, और हमको पता है कि जो summation b n diverges by p test, क्योंकि यहाँ पर एन की वैल्यू वन है, diverges by p test which implies summation a n also diverges. तो अब आप इस तरह के क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हो जहां पर ये अंडर रूट में इस तरह से होगा। तो अब मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ एक ऐसे ही क्वेश्चन का। तो अब मैंने यहाँ पर कुछ उसी तरह का ही एक क्वेश्चन लिया हुआ है यहाँ पे। तो अब मैं इसको फिर से वही डिनोमिनेटर जैसे उस फॉर्म में बनाऊंगा। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए मैं समीशन को नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पे। A n is equal to under root में आ जाएगा n square plus one minus n square minus one. अब क्या करूँगा मैं इसको बीच में साइन को चेंज कर दूंगा और उसी से ही मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा और उसी से ही मैं डिवाइड कर दूंगा, रैशनलाइज कर रहा हूँ मैं इसको। तो यहाँ पर आ जाएगा n square plus one plus under root में आ जाएगा n square minus one upon under root में n square plus one plus under root में ही एन स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, विच इज इक्वल टू, अब यहाँ पर ये फिर से ए माइनस बी और ए प्लस बी की फॉर्म में बन रहा है, तो यहाँ पर ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बन जाएगा। अब मैं यहाँ पर इस अंडर रूट को हटा के ही लिख रहा हूँ क्योंकि ये स्क्वायर स्क्वायर से अंडर रूट कट हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा n square plus one minus यहाँ पर एन स्क्वायर माइनस वन आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा एन स्क्वायर। अब माइनस और माइनस ये प्लस वन जाएगा तो यहाँ पर प्लस वन आ जाएगा और अपॉन में ये जो डिनोमिनेटर था ये सेम रहेगा।
plus under root n square minus one, ठीक है, विच इज़ इक्वल टू ये नेगेटिव और ये प्लस ये कट हो जाएगा, तो ये टू अपॉन अंडर रूट में n square plus one plus n square minus one आ जाएगा, ठीक है। अब ये ए एन की वैल्यू मेरे पास आ गई ना, अब मैं बी एन को चूज़ करता हूँ, तो b n is equal to, तो यहाँ पर तो यहाँ पर ये अंडर रूट के बाहर आएगा तो ये एन ही बनेगा और यहाँ पर भी ये एन ही बनेगा, तो यानी कि एन की पावर तो वन ही रह रही है। तो यानी कि जब मैं पी को चूज़ करूँगा which is equal to one minus zero which is equal to one, तो बी एन क्या आ जाएगा मेरे पास वन अपॉन एन, ठीक है, b n is equal to one upon n. तो अब जब मैं a n upon b n करूँगा, a n upon b n करूँगा दैट इज इक्वल टू, तो यहाँ पर ये एन जो है ये उल्टा होकर ऊपर आ जाएगा, तो यहाँ पर टू एन ही बन जाएगा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ एन इंटू टू अपॉन, नीचे से मैं एन को कॉमन ले रहा हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा एन एंड अंदर बचेगा अंडर रूट के अंदर one plus one upon n square plus यहाँ पर आ जाएगा अंडर रूट में ही one minus one upon n square, ठीक है। अब एन के साथ एन कट हो जाएगा which is equal to two upon, ये सेम जो है यही यहाँ पे आ जाएगा, इसको मैं लिख ही देता हूँ, अंडर रूट के अंदर आ जाएगा one plus one upon n square plus under root के अंदर ही one minus one upon n square, ठीक है। तो अब मैं जब limit n tending to infinity a n upon b n निकालूंगा that is equal to two upon under root के अंदर वन प्लस ये जीरो बन जाएगा plus under root one minus यहाँ पर ये फिर से जीरो बन जाएगा which is equal to two upon one plus one which is equal to two upon two and that is equal to one, that is not equal to zero. अब ये यूनिक एंड फाइनाइट आ गया और जीरो के इक्वल भी नहीं है, तो इसका मतलब ए एन और बी एन जो वो कन्वर्ज और डाइवर्ज करेंगे टुगेदर। तो यहाँ पर बी एन जो है वो है वन अपॉन एन, ठीक है। अब एन की पावर वन है तो पी की वैल्यू वन आ गई यहाँ पे, और by P test P is equal to one and less than one के लिए ये डाइवर्ज करती है। अब जो समीशन बी एन है that diverges by P test, P test which implies summation a n also diverges, ठीक है, ऑल्सो डाइवर्जेस। तो अब आपको Comparison Test, P test इसके बारे में अच्छी तरह से पता चल चुका होगा आपने किस तरह से इसको अप्लाई करना है। अब देखो, हो सकता है कि किसी केस में आपके पास यहाँ पर ये जो पी की वैल्यू है ये वन माइनस, यहाँ पर अगर वन माइनस वन मतलब ये जीरो के इक्वल ही आ जाती है, तो उस केस में आप बी एन को वन भी चूज कर सकते हो, ठीक है। One upon n raise power zero वो वन ही बन जाएगा ना, तो उस केस में आप बी एन को वन भी, वन भी चूज कर सकते हो। और जब आप a n upon b n करोगे तो वो ए एन ही बन जाएगा, और ए एन जो है अगर वो फिर से यहाँ पर इसी तरह से आ जाता है, मतलब वो नॉन जीरो और अगर वो फाइनाइट आ जाता है, तो आप उस केस में भी आप बोल सकते हो कि ए एन और बी एन जो वो साथ में ही डाइवर्ज और कन्वर्ज करेंगे। बट उस केस में जो बी एन होगा वो तो डाइवर्ज, डाइवर्जेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर जो पी की वैल्यू वो जीरो है और वो लेस देन वन है, तो उस केस में वो बी एन डाइवर्जेंट होगा, तो इसका मतलब ए एन भी डाइवर्जेंट ही होगा। तो ठीक है, मतलब ये है कि आप बी एन को वन भी चूज कर सकते हो अगर किसी केस में पी की वैल्यू यहाँ पर जीरो वन रही है तो, ठीक है।
तो अब आप लोगों को ये टेस्ट समझ में आ चुका होगा। अगर आपको lecture अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और Channel पर पहली बार आए तो Channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट lecture में मैं आपको रेशियो टेस्ट के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन है वो वहाँ से हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, तो इसलिए वो वाला lecture बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Thanks for watching this video.